फ्रेंण्स रादे कैशे हो मेरे चैनल में आपका और आद में बनाने जानी यह रम मेरे तरीके से बना चाहिए इसप्रियों ॉक página लॉट यह चार गंटी प्याज की हैं दो से ग्राम टमाटर है इस प्याज को हम घिसके और टमाटर विसके आपको दिखा रहे हैं यह प्याज मैंने घिस लिए और पहले प्याज को भूने रखते हैं फिर टमाटर दिखाऊंगे आपको हो गया तेज़ पात के दो पश्ची है और यह जीरा है आधा चम्मच का तड़िया है अब मैं इसमें डालूँगी प्याच कद्दू कस कर लिए जो मैंने प्याच टमाटर प्याच की चट्पी आपने बहुत खाई हूंगी एक बार मेरे तरीके से बना के देखना आप डेली खाऊगे बनाके टेस्ट आती है सब्जी के साथ भी खाऊगया इसको भूझेंगे हम गोल्डन ब्राउन पोजा तब तक भूझेंगे इसको हमारी प्याच बने अभी पांस मिनट और छोड़ना पड़ेगा तोकि अभी गोल्डन ब्राउन नहीं हुई है अभी पा यह प्याच का करण एक दन गोल्डन हो गया है अब प्याच हमारी भूझ गई है अब हम डालेंगे इतने मसाले में एक चमच हल्दी मिर्जनिया डालेंगे अब हम डालेंगे इसमें टमाटर अपने जो हमने कट करके रख लिए हैं च्पड़ी च्पड़ों में अब थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम पानी और इसको पांस में डखके हम रख देंगे इसको अब इसमें हम डालेंगे नमक लोग नमक अब अपने स्वाथ के हिसाब से डाल सकती है जो से को अधी बसे से पासबट और रखेंगे जिसे टमाटर मारे मत्या लाई कि दोस्तों को लोके देखेंगे इसको हो वा, इसका टैक्चर देखिए, लोग बढ़िया आया है, यह चख्णी बनके हमारी रेडी हो गई है, अब इसमें हम डालेंगे हारा दनिया, और चख्णी हमारी बनके रेडी हो गई है, और हम सब करके आपको दिखाएंगे, देखें लोग दोस्त, जक्नी बढ़िया चख्ण कि दोस्तों यह चटनी मेरी बनके रेडी हो गई है मैंने सर्फ कर ली है और आप देखें चटनी कैसी बनी है दोस्तों मेरी बना हुई प्यास टमाटर की चटनी आपको पसंद आई हो तो लाइक का बटन दवाना और कैसी लगी कमेट में लिखना शेयर करना मत बूलना और ऐस कि आपको जानने है तो जल्दी से चैनल स्टाइब पर दीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तर्ली ट्रेंट से आदे हैं